गुड आफ्टरनून आज की जो ये प्रेस मीटिंग है जो ब्रीफिंग है दिस बेसिकली रिगार्डिंग सम थेफ्ट इंसिडेंट जो सब्डिविजन उशहरा की चुरिस्टिक्शन में पिछले एक डेड़ महीने में हुए थे इसी के आगे चलते हुए मैं आपको इंफर्म करना चाहूंगा कि लास्क डेसेंबर बीस इकिस की रात को त्रयाट में मार्कित में एक चोरी का इंसिडेंट हुआ जिसमें 13 दुकाने तोड़ी गई थी सिंस इट वाज बड़ा इंसिडेंट था तो कोशिश की हमने उसमें और पिछले एक डेड़ महीने की कोशिश हमारी टीम के अच्छे एफर्ट्स की वया से ये केस अब क्रैक हो चुका है इसमें इंवाल्व चार बंदे हैं जिन में से तीन हमारी कस्टिडी में हैं इन चारों की डेटेल मैं आपको देना चाहूंगा एक है फ्याज एहमद सनफ अब्दुल मुहमद सदीक आरो गराट काला कोट दूसरे हैं सर्फराज एहमद सनफ जमील एहमद ये भी गराट काला कोट के रहने वाले हैं तीसरे हैं मुहमद सलीम सनफ मुहमद यूसफ आरो डांगरी तहसील रजोरी के रहने वाले हैं और चो जो चोता सक्षा है यह स्टेल अप्सकॉंडिंग है इसको डूढने के लिए हमारी टीम्स ऑन जॉब हैं टेक्निकली भी जो एक्षिन कर सकते हैं वो कर रहे हैं ताकि इनको इसको भी एप्रिहंट कर लिया जाए इन सब की कस्टिडी से फिलाल जो कुछ उन्होंने उस दिन ल साथ थोड़ा बहुत कैश भी इन से रिकवर हुआ है इसी में मैं आपको एक सीज़ और भी बताना चाहूंगा इन चारों एक्यूस में से तीन एक्यूस्ट हमारे एक और चोरी के इंसिडेंट में शामिल थे जिसकी जो काला कोड की जेडी में हुआ था दिसम्बर की शुर की है हम जल से जल उसको भी गृफतार करेंगे ताकि जो उन्हों ने कानून को अपने हाथ में लेके कारवाई की है उसके लिए जो भी कानूनी कारवाई बंती है बंती है यूड बी पनिश्ट फॉर उर अट्सर कुल कितनी दुकाने तोड़ी थी और कितना जो कैश है और क इतना जो है वो बरामत कर लिए गया तेरा दुकाने तोड़ी गई थी उस जिन कितना समान गया था दैट इस तिल अभी अभी अंडर इंवेस्टिगेशन है इन से जो रिकवरी हुई है इन्होंने बताया है कि यही हमने लाया है अलबता कुछ और भी चीजें हो सकती है जो फोर्थ एक्यूस्ट के पास होंगी अभी उसको डिस्टोस नहीं कर पाएंगे बट सटनली जैसे ही वो चोथा एक्यूस्ट मिल जाएगा उसके बाद यह सारा क्लियर हो जाएगा कि टोटल कितना समान गया था और कितना रिकवर हो पाया है